जय हिंद, जय भारत। पिछले वीडियो में हमने बात किया था फायर के बारे में और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेफ्टी के बारे में। जब बात होती है सुरक्षा की तो सुरक्षा में आता है एक तो देश की, राष्ट्र की सुरक्षा और एक आती है मानव जाति की सुरक्षा। तो राष्ट्र की सुरक्षा के लिए तो हमारे नेता लोग बैठे हुए हैं। अब मानव जाति की सुरक्षा मतलब इंसानों की सुरक्षा, हमारे कामगारों की सुरक्षा, जो एम्प्लॉय वर्कर कार्य कर रहे हैं देश के विकास में, प्लांट बनाते हैं, कंस्ट्रक्शन है, प्रोजेक्ट है, रेलवे वर्क है, किसी भी प्रकार का कार्य है, तो उन लोगों की सुरक्षा। तो एक होता है कि भाई आपका जो फौजी भाई है, नौजवान है, बॉर्डर पे खड़ा हुआ है और हम जैसे आम आदमियों की रक्षा कर रहा है, ठीक है। और दूसरा क्या है कि जो हमारा सेफ्टी ऑफिसर है, सुरक्षा का सुपरवाइज़र, तो वो भी दिन रात खड़ा रहकर उन लोगों की रक्षा करता है, सुरक्षा करता है और न बल्कि उनकी, उनके परिवार की भी रक्षा करता है। तो चलिए देखते हैं आखिर सुरक्षा होती क्या है। बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे सुरक्षा के बारे में। सुरक्षा क्यों ज़रूरी है? अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये आती है कि भैया सुरक्षा तो ठीक है, लेकिन ज़रूरी क्यों है, क्यों मानना चाहिए हमें? तो बात आती है तो हम बात करते हैं कि भैया हर एक परिवार, हर एक फैमिली को ज़रूरत है आपकी। भारतवर्ष में कमाने वाला तो एक है और घर में खाने वाले चार लोग हैं। अब आप ये देखो कि आपको कुछ प्रॉब्लम हो गई, छोटी मोटी चोट लग गई या आप जोखिम हो गए, तो क्या होगा? आपका पूरा परिवार तो सड़क पे आ जाएगा। आएगा कि नहीं आएगा? तो जो सुरक्षा के नियम, कायदे, कानून होते हैं उनको हमको फॉलो करना चाहिए और उन्हीं के तहत कार्य करना चाहिए, क्योंकि हर एक आदमी के परिवार है, बीवी बच्चे हैं, माँ बाप है, तो कम से कम उनका भी हमको ख्याल रखना है, ठीक है। अब जब बात आ रही है सुरक्षा की तो आइए देखते हैं कि सुरक्षा मतलब सेफ्टी, तो सेफ्टी को हम कैसे डिफाइन करते हैं। ये यहाँ पे मैंने इसकी डेफिनेशन दी है कि stay alert for every task you do. आप चाहे घर पे हो, चाहे काम पे हो, चाहे ऑफिस में हो, कहीं पे भी हो, कोई भी कार्य आप कर रहे हो, किचन में आप सब्जी काट रहे हो, गैस चला रहे हो, गाड़ी चला रहे हो, बाइक चला रहे हो, कार चला, तो सुरक्षा जो है हर जगह मौजूद है। आप कुर्सी पे बैठे हुए हो, फ़ोन यूज़ कर रहे हो, इंटरनेट यूज़ कर रहे हो, तो हर प्रकार की अलग-अलग सुरक्षा वहाँ पे डिफाइन की गई है, जो कि आपको फॉलो करना है, अलर्ट रहना है। क्या रहना है? अलर्ट। कोई भी आप कार्य कर रहे हो तो वहाँ पे आपको अलर्ट रहना है, ताकि किसी प्रकार का कोई जोखिम ना हो, किसी प्रकार की कोई नुकसान ना हो। और ऐसी हानि जो है हमारे खुद को और हमारे परिवार को ना पहुँचे। ठीक है, तो चलिए इसका एक ऑफिशियल डेफिनेशन है वो हम देख लेते हैं। जब कभी अगर आपको इंटरव्यू में, सेफ्टी ऑफिसर के इंटरव्यू में, या आजकल तो किसी को भी पूछा जा सकता है, तो आइए देखते हैं इसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है। इट इज़ ए कंडीशन, एक ऐसी कंडीशन, एक ऐसी परिस्थिति which gives you freedom from hazard, मतलब एक ऐसा वर्क प्लेस, ऐसी कंडीशन, ऐसी स्थिति जो कि आपको क्या देती है, फ्रीडम फ्रॉम हैजार्ड, मतलब खतरों से आज़ादी प्रोवाइड करती है, आज़ादी दे देती है कि आप वहाँ पे जाके फ्री होके कार्य कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई नुकसान आपको नहीं होने वाला है। देन रिस्क, किसी प्रकार का कोई रिस्क नहीं होगा, कोई जोखिम नहीं होगा आपके कार्य में और कोई एक्सीडेंट होने का खतरा नहीं होगा। तो freedom from hazard, risk and accident which may cause injury, जिसके कारण आपको इंजरी हो सकती है, चोट लग सकती है, हाथ पैर टूट सकते हैं, किसी प्रकार का कोई डैमेज हो सकता है, आपके टूल मशीनरी डैमेज हो सकती है, एंड लॉस टू मटेरियल, आपका जो भी आइटम है, कॉस्टली सामान है, वो उसका नुकसान नहीं होगा, और property damage and even death, क्योंकि बहुत सारे दुर्घटनाएं ऐसी होती है, एक्सीडेंट ऐसी होती है जो क्या कन्वर्ट होती है सीधी डेथ में, आदमी की जान चली जाती है। तो सेफ्टी की अगर हम ऑफिशियल डेफिनेशन, परिभाषा की बात करें तो it is a condition which gives you freedom from hazard, risk and accident which may cause injury, damage and loss to material और property damage and even death. अगर कोई भी आपको पूछता है कि what is the safety, what is the सुरक्षा, सुरक्षा क्या है, तो आप ये सिंपल सी भाषा उनको बता सकते हैं। चलिए देखते हैं इसके आउटकम्स। अगर कोई आदमी सुरक्षा फॉलो नहीं करे या किसी की बात नहीं सुने, सपोज आपने बच्चे को बोला भैया यार ये अभी तुम ये गाड़ी पे नहीं चलाना है, ठीक है, तुमको ये चलानी नहीं आती है, तुमको सिखाएंगे जब चलाएंगे, लेकिन वो मानता नहीं है, फिर भी गाड़ी लेके चला गया और गिर गया, तो चोट लग सकती है, लग सकती है कि नहीं लग सकती है? तो अब वही चीज़ हम यहाँ पे देखते हैं कि इसके आउटकम्स क्या हो सकते हैं। अगर सुरक्षा फॉलो नहीं करोगे तो क्या होगा, दुर्घटना होगी, एक्सीडेंट होगा, जिसमें जान जा सकती है, माल की हानि हो सकती है, सामानों की हानि हो सकती है। ठीक है, इससे बड़ा लॉस कोई नहीं हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं क्या हो सकता है। भैया बाइक लेके चला गया, पैर टूट गए हैं, कंस्ट्रक्शन कंपनी में आप काम कर रहे हैं, कहीं प्लांट में काम कर रहे हैं, तो क्या हुआ, गिर गए, ऊपर में काम कर रहे थे, सुरक्षा का पालन नहीं किया, गिर गए ऊपर से, तो क्या होगा, हाथ टूट सकता है, पैर टूट सकता है, इवन जान भी जा सकती है। ठीक है, तो फिर होगा क्या कि आपके जो घर परिवार के जो लोग हैं वो आ जाएंगे बिल्कुल सही, ये जो फोटो दिखा रखी है बिल्कुल सही, बिल्कुल सड़क पे आ जाएंगे। ठीक है, तो हमको जो है सुरक्षा को हर एक पैमाने पर फॉलो करना है, चाहे आप रोड पे जा रहे हो, चाहे आप बाइक चला रहे हो, ठीक है, चाहे आप किसी ऑफिस में कार्य कर रहे हो, किसी प्रोजेक्ट में कर रहे हो, रेल में कर रहे हो। काफ़ी लोग होते हैं जो रेलवे फाटक क्रॉस करते हैं, चलो यार मैं देखो ये मैं इधर खड़ा हूँ, मेरी सेल्फी ले लो, ये कर लो, ठीक है। तो ऐसा कभी भी नहीं करना है, क्योंकि इसके जो नुकसान होंगे, इसके जो आउटकम्स होंगे ना, वो बहुत ही भारी होंगे, जो आप सोच भी नहीं सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आज हमने इस क्लास में देखा कि सुरक्षा क्यों ज़रूरी है और सुरक्षा की डेफिनेशन क्या है। Thanks for watching this video, और ऐसी ही क्लास हम फिर कल लेके आएंगे और अधिक जानकारी के साथ में और अधिक परिभाषाओं के साथ में। Thank you, bye bye, मिलते हैं फिर।